हेलो गाइस, मैं SP Choudhary, आप देख रहे हैं SP Choudhary nursing officer official YouTube channel. आज की इस वीडियो के अंदर कुछ बढ़िया सा और अपडेट लेके आए हैं। अपडेट ये है कि SSC का दिल्ली का, जिसने भी कैंडिडेट ने फॉर्म भरा था, जो कि Staff Nurse का भी था, ऑल ओवर सभी फील्ड का था, 10th level पे था, 12th level पे था और Graduation जो अबो हैं उनके लेवल का भी था। सभी का एग्ज़ाम था और उनका एग्ज़ाम हुआ था 2 से 11 फरवरी के बीच में। तो उनका आप पेपर देख सकते हो, उनका सो, मतलब सॉल्यूशन, किसका आंसर आपने क्या किया, राइट आंसर क्या है, वो आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं कि उसका लिंक आ गया है। तो मैंने क्रोम ब्राउज़र ओपन करके रखा हुआ है, यहाँ पे एक लिंक पेस्ट करता हूँ। लिंक पेस्ट करके जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो नया इंटरफेस कुछ इस तरह से ओपन, जो नया इंटरफेस होगा वो इस तरह से ओपन होगा। जैसे अपन ओपन करते हैं उस लिंक को, जो लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Instagram टेलीग्राम के लिंक दिए हुए हैं, Instagram टेलीग्राम को वहाँ पे फॉलो कर लेना, वहाँ पे लिंक अवेलेबल मिल जाएगा। उसको ओपन करते ही यहाँ पे आपको रोल नंबर फिल करना है जो कि एडमिट कार्ड के अंदर लगाए हुए थे, और यहाँ पे पासवर्ड दिए हुए हैं। पासवर्ड जो रोल नंबर है एडमिट कार्ड के, जस्ट उसके नीचे पासवर्ड नाम से दिए हुए हैं। ओके, जो कि आपकी डेट ऑफ बर्थ है। फॉर एग्जांपल किसी की पंद्रह फरवरी दो हज़ार, पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ पचानवे किसी की डेट ऑफ बर्थ है, तो आपको लगाना है पंद्रह जीरो दो उन्नीस सौ पचानवे। आपकी डेट ऑफ बर्थ आपका पासवर्ड है पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ पचानवे, और यहाँ पे आपके रोल नंबर इंटर कर देने हैं। जैसे ही आपको इसका ऐसे इंटर करोगे, जैसे मैंने अगर फॉर एग्जांपल ऐसे इंटर करके यहाँ पे रखा हुआ है आपको दिखाने के लिए कि भाई ये रोल नंबर है आपके, यहाँ पे पासवर्ड है, और यहाँ पे जस्ट आपको इसके लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे लॉगिन पे क्लिक करोगे नया इंटरफेस कुछ इस तरह से ओपन होगा। यहाँ पे आपको क्लोज कर देना है इसको, ये बहुत सारे इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दे के रखे हुए हैं, आपको इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद नया इंटरफेस कुछ इस तरह से ओपन होगा, जो यहाँ पे लगा के रखा हुआ है पर्सनल डिटेल्स। ये वाइट कलर का है, मतलब ये अभी जस्ट ओपन करके रखा हुआ है, क्योंकि अपन ने लिंक ही वही ओपन किया था जहाँ से एप्लीकेशन फॉर्म के अदर डिटेल्स ना शो होके पेपर शो होए। तो अगर आप इस पर क्लिक करते तो आपकी सभी पर्सनल बायोडाटा, आपका नाम, एड्रेस, पता, पिताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ, सब इंस्ट्रक्शन आपको शो हो जाएंगे। ओके, और यहाँ पे इस पर क्लिक किया हुआ है तो यहाँ पे आप नीचे रीड कर पा रहे होंगे, देखिएगा यहाँ पे लगाया है download your question paper for section post phase nine twenty twenty one circulation जो है सर्कुलेशन। ओके, और इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपको अपना पेपर देखना है कि भाई मैंने ऑप्शंस क्या किया था, क्या सेलेक्ट किया था और आगे से सही आंसर उसका क्या है, हालांकि आपका एक साथ स्कोर नहीं दिखाएगा, आप ये उसके अंदर चूज कर सकते हो भी फर्स्ट क्वेश्चंस के अंदर मैंने बी किया था, इन्होंने ए किया है, तो मतलब ये मेरा गलत गया है, कौन सा आपने किया है कौन सा नहीं किया, वो सब कुछ वहाँ पे देख सकते हो आप। एक एक करके आपको काउंट करना पड़ेगा कि कितने सही हो रहे हैं कितने गलत हो रहे हैं। ओके, तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका ईजिली जो है पेपर डाउनलोड हो जाएगा, उस पेपर के अंदर आप इजीली देख पाओगे। नेक्स्ट बात है, यहाँ पे देख कर रखा हुआ है ऑब्जेक्शन। कोई भी अगर आपको क्वेश्चन के अंदर ऑब्जेक्शन है, फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ पे देखा कि फर्स्ट क्वेश्चन का ऑप्शन बी हमने दिया था और सी इसने राइट करके रखा हुआ है, और आपको पूरा कॉन्फिडेंस है कि नहीं जो इसने माना है वो गलत है, जो मैंने माना है वो सही है, तो आप ऑब्जेक्शन के ऊपर क्लिक कर सकते हो। जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो नया इंटरफेस कुछ इस तरह से ओपन होगा। तो देखिएगा मैंने ऑब्जेक्शन पर क्लिक किया, यहाँ पे लगा रखा है क्लिक here for objection, यानी कोई ऑब्जेक्शन देना है तो आपको इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिएगा phase nine twenty twenty one circulation जो पोस्ट है उनके रिगार्डिंग जो ओपन हो जाता है और उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करोगे नया इंटरफेस कुछ इस तरह से ओपन होगा। यहाँ पे आप जो है इस पर क्लिक करके वापस लॉगिन करके कोई भी आपकी जो क्वेरी है वो यहाँ पे लगा सकते हो। ओके, तो आज की इस वीडियो अपडेट के अंदर इतना ही। कोई भी इन्फॉर्मेशन अपडेट आती है तो आपको ज़रूर बताएंगे। इसका रिजल्ट अभी हाल फिलहाल के अंदर आया नहीं है, रिजल्ट जैसे ही आ जाएगा आपको फिर से बता देंगे। बाकी आज का अपडेट यही था कि आपको पता चल जाए कि आपका स्कोर कितना बन रहा है, नेगेटिव मार्किंग क्या है, क्या था, ये सब कुछ आपको पता चल जाएगा। ओके, तो आज की इस वीडियो को देखते नहीं, फिर मिलेंगे बड़ी ऐसी खबर और बड़ी ऐसी न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thank you, bye bye, good night.